हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम कक्षा दस के ऊंचाई और दूरी से संबंधित उन महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखने वाले हैं जो दो हज़ार चौबीस के लिए वायरल प्रश्न है। फ्रेंड्स, ऊंचाई और दूरी का ये पार्ट टू है, ये इसका लास्ट पार्ट है फ्रेंड्स, ठीक है। इसमें आपको उन्हीं सभी प्रश्नों को हल कराने वाले हैं जो आपके पिछले साल के पेपर में कई बार रिपीट हो चुका है और दो हज़ार चौबीस में यही प्रश्न फ्रेंड्स आने वाले हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, ये आपके सामने पहला नंबर का सवाल है और फ्रेंड्स ये देखिए आपके बोर्ड के एग्जाम में कितना बार आ चुका है। ये दो हज़ार तेईस, दो हज़ार बाईस और दो हज़ार चौदह में फ्रेंड्स रिपीट हो चुका है, ठीक है। तो दो हज़ार चौबीस के पेपर में फ्रेंड्स ये सवाल आएंगे, तो इसको आप ध्यान से देखिए। फ्रेंड्स देखिए, इस सवाल को स्टार्ट करने से पहले आपको फार्मूला कुछ दिखाते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आपको दो कंसेप्ट पता होना चाहिए। फ्रेंड्स इसको आपको डिटेल से समझाएं, यदि आप पार्ट वन नहीं देखे हैं तो जाके आप पहले पार्ट वन देख लीजिए, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स, अवनमन कोण का मतलब होता है नीचे ऊपर से नीचे देखना, यानी कोई व्यक्ति यहाँ बैठ के नीचे देख रहा है तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे जो कोण बनेगा अवनमन कोण कहलाता है। उन्नयन कोण का मतलब होता है जब कोई व्यक्ति नीचे से ऊपर देखता है, यानी यहाँ पे खड़े होकर आप इसके शीर्ष को देखेंगे, ये क्या हो जाएगा, ये आपका उन्नयन कोण होगा, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड्स, आपको ये डिटेल में पार्ट वन में बताएं, आप पार्ट वन पहले जाके देख लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपको इस प्रश्न को हल करके समझाते हैं कि ये सवाल आपको बोर्ड के एग्जाम में आता है तो कैसे लगाएंगे। पहले सवाल को ध्यान से पढ़िए। क्या है कि एक नाव एक पुल की ओर आ रही है, किसी क्षण पुल का उन्नयन कोण तीस अंश देखा गया। नाव की उसी चाल से चार मिनट चलने के पश्चात पुल का उन्नयन कोण साठ अंश हो गया। ज्ञात कीजिए कि नाव को पुल तक पहुंचने में कितना और समय लगेगा। देखिए फ्रेंड्स, इस प्रकार के सवाल को आपको कैसे लगाना है। देखिए पहले जब भी आपको सवाल मिलेगा तो यहाँ पे पहले हल लिखिएगा, और हल लिखने के बाद देखिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, पहले इसका चित्र बनाना आना चाहिए। यदि आप चित्र बना ले लेंगे तो आधा सवाल तो आपका उसी तरह लग जाएगा, ठीक है। और चित्र को ही देख के एग्जामिनर आपको नंबर दे देगा, यदि चित्र सही बनाए हो तो। देखिए फ्रेंड्स, इसका चित्र कैसे बनेगा आप ध्यान से देखिए। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स क्या कर रहा है, एक नाव एक पुल की ओर। देखिए फ्रेंड्स, पुल का रहा है तो इस तरह आप बना लीजिए कि क्या है, जैसे खंबा कहेगा या मीनार कहे, ठीक है, या झंडा या झंडा कहे, तो इस तरह आप खड़ी पाई खींच लेंगे, इस तरह बस दिखाना रहता है। अब देखिए फ्रेंड्स, आपको क्या रहा है कि एक नाव एक पुल की ओर, तो मान लीजिए कि नाव यहाँ पे है, एक बिंदु मान लेंगे, ये नाव को दिखाता है। ये क्या कर रहा है, इस पुल की ओर आ रहा है, ठीक है, आ रही है। किसी क्षण पुल का उन्नयन कोण तीस अंश देखा गया, मतलब यहाँ पे नाव है तो यहाँ से देखिए फ्रेंड्स, उन्नयन कोण का मतलब क्या होता है, उन्नयन कोण का मतलब होता है कि नीचे से आप ऊपर इसके शिखर को नीचे से ऊपर देख रहे हैं ना, मान लीजिए कि यहाँ से इसको देखेंगे ऐसे, तो इसको मिला लीजिएगा और मिलाने के बाद फ्रेंड्स इसको आप इस तरह मिला लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पे क्या हो गया, नाव, ठीक। अब यहाँ से कितने अंश का कोण बना रहा है, तो तीस अंश का, तो तीस अंश लिख लीजिए। अब देखिए क्या कर रहा है, नाव की उसी चाल से चार मिनट चलने के बाद पुल का उन्नयन कोण साठ अंश हो गया। देखिए फ्रेंड्स नाव यहाँ था, चार मिनट बीत जाती है, मतलब मान लीजिए कि नाव पुल के पास यहाँ तक आ गई, ठीक है। जब यहाँ आएगा तो इसको यहाँ से आप मिला लीजिए और यहाँ पे कितने अंश का कोण बना रहा है, साठ अंश का, तो साठ अंश बना लीजिए, ठीक है। अब इसका नाम फ्रेंड्स अपने मन से दे दीजिए। देखिए यहाँ पे ए दे दीजिए, ये बी दे दीजिए, ये सी दे दीजिए, इसका नाम डी कर लीजिए, ठीक है। ये नाम अपने मन से ए बी सी डी लिखना रहता है। अब फ्रेंड्स देखिए आपको क्या यहाँ पे है, यहाँ पे पूछ रहा है कि ज्ञात कीजिए कि नाव को पुल तक पहुँचने में कितना समय लगेगा। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपको मानना पड़ता है ए से लेकर डी तक कितना दूरी चला है, दिया नहीं है तो यहाँ पे मान लीजिए कि यक्स दूरी चला है, और डी से इस पुल के पास पहुँचने में कितना कितना दूरी चलेगा, तो इसको मान लीजिए वाई चलेगा, ठीक है। और पुल की ऊंचाई को आप मान लीजिए फ्रेंड्स एच, ये अपने मान से नहीं दिया रहता है सवाल में, तो मानना पड़ता है, ठीक है फ्रेंड्स। अब देखिए फ्रेंड्स जो आप यहाँ पे माने हैं उसको यहाँ पे लिख लेते हैं। देखिए कैसे लिखेंगे, यहाँ पे लिखेंगे माना, माना, ठीक है। क्या लिखेंगे आप, देखिए नाव ए से डी बिंदु तक तक तय की गई दूरी, या ए से डी तक जाने में कितना दूरी तय कर रहा है, तो लिख लीजिए यक्स और इसको दिखा लीजिए मीटर में, किसमें दिखाएंगे, मीटर में दिखा लीजिए, ठीक है। इसी तरह अब डी से वाई तक जाने में, यानी नाव अब क्या कर रहा है, नाव डी से कहाँ तक, बी तक, बी बिंदु तक तय की गई दूरी, ठीक है। ठीक है, क्या है, वाई है तो वाई मीटर मान लीजिए, ठीक है। और पुल की ऊंचाई कितना है, पुल की ऊंचाई मान लीजिए, यानी पुल की ऊंचाई, पुल की ऊंचाई क्या है, देखिए बीसी है तो बीसी बराबर मान लीजिए कितना है आपका, एच है तो एच मीटर मान लीजिए, ठीक है। जितना चीज फ्रेंड्स चित्र में बनाते हैं उन सभी को यहाँ पे मान लिया जाता है। अब देखिए फ्रेंड्स इतना मानने के बाद अब देखिए जैसे आपको बता रहे हैं उसी फार्मूला से उसी हिसाब से सवाल को लगाएंगे तो हम सिंपल तरीका से लग जाएगा, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए इसमें लगाना कैसे है, आपको इसमें देखेंगे फ्रेंड्स तो दो त्रिभुज बनेगा, ए बी सी एक त्रिभुज बन रहा है, एक त्रिभुज सी डी बी बन रहा है। यानी कि जब भी आपको इस फार्मूले का प्रयोग करना है तो आपको हमेशा समकोण त्रिभुज का ही प्रयोग करना रहता है। तो पहले क्या करते हैं कि ए बी सी में, या आपकी इच्छा करेगा तो देखिए डी बी सी में हल कीजिए। तो पहले ये सिंपल होता है, पहले इसी को जो नज़दीक रहता है पहले उसी में हल किया कीजिए फ्रेंड्स, ठीक है। देखिए लिखेंगे त्रिभुज डी बी सी में। जब डी बी सी में लिखेंगे फ्रेंड्स तो देखिए यहाँ पे दिया क्या है, यहाँ फ्रेंड्स ध्यान देंगे आप, यहाँ पे दिया है आपका, ये आपका क्या है समकोण त्रिभुज में, ये लंब है और ये आधार है। फ्रेंड्स यदि अभी तक आपको लंब और आधार पहचानने नहीं आता कि कौन लंब है कौन आधार, तो आपको त्रिकोणमिति का पूरा डिटेल वीडियो अपलोड किए हैं, जाके प्लेलिस्ट से फ्रेंड्स देख सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स जब लंब और आधार पता रहता है तो आपका फार्मूला लगता है कौन सा, यहाँ पर लगाइएगा टेन फार्मूला, यानी टेन का फार्मूला क्या होता है, लंब बटा के आधार होता है। क्या होता है फार्मूला, लंब बटा के आधार। देखिए फ्रेंड्स लंब क्या है आपका बी सी है, तो यहाँ पे बी सी लिखिए, और आधार क्या है बी डी है, तो बी डी कर लीजिए। ठीक है, देखिए क्या है बी डी कीजिए या डी बी कीजिए। देखिए टेन, यहाँ थीटा के जब कितना लेना है आपको साठ अंश, इसलिए कि त्रिभुज का नाम लिखे हैं तो इसलिए यहाँ पे साठ अंश ले लेंगे, बराबर। बी सी के जगह क्या है एच है, तो एच कर लीजिए। बी डी की जब कितना है वाई है, तो वाई कर लीजिए। ठीक है, अब देखिए पहले इसको हल करते हैं। अब टेन साठ अंश का मान फ्रेंड्स आपको याद होना चाहिए, टेन साठ अंश का मान कितना होता है, तो टेन साठ अंश का मान तो कड़ी में तीन, तो ये हो जाएगा एच बटा के वाई। ठीक है, अभी इसको यहाँ पे रहने दीजिए, ठीक है, या इसके अलावा इसका तिर्यक गुणा कर लीजिए, तिर्यक गुणा कर सकते हैं तो कितना हो जाएगा करड़ी में तीन वाई एच हो जाएगा। ठीक है, आप इतना रहने दीजिएगा। अब देखिए फ्रेंड्स क्या करना है, इसको रहने दीजिए अभी इतना ही, आवश्यकता के अनुसार इसको चेंज भी कर सकते हैं। अब फ्रेंड्स देखिए इतना हुआ ना, यहाँ से आपको मिल गया। अब क्या करेंगे, अब इस वाले त्रिभुज में चलिएगा, ए बी सी में चलिएगा, तो यहाँ पे लिखिए त्रिभुज ए बी सी में। जब फ्रेंड्स त्रिभुज ए बी सी में चलेंगे तो यहाँ पे देखिए आपको क्या दिया है, यहाँ से इसका आधार ए बी हो जाएगा और बी सी क्या हो जाएगा, इसकी ऊंचाई हो जाएगा। यानी यहाँ पे कौन सा फार्मूला लगेगा, टेन वाला ही लगेगा। तो यहाँ पे लिखिए टेन थीटा, यानी कि लंब बटा के आधार, लंब बटा का आधार हुआ। लंब कितना है फ्रेंड्स आपका बी सी है तो बी सी लिखिए, आधार कितना है ए बी है तो ए बी लिख लीजिए। ठीक है, देखिए बी सी को तो बी सी रहने दीजिए, ए बी को आप क्या लिख सकते हैं, A D plus D B लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं, A B A D plus, देखिए A D plus D B. अब मान रख लेते हैं फ्रेंड्स, देखिए टेन, जब इस त्रिभुज में चल रहे हैं तो इसका त्रिभुज का कोण क्या है तीस अंश है, तो यहाँ पे तीस अंश रखिए। बी सी की जगह क्या है एच है तो एच कर लीजिए, A D plus D B, A D का मान यक्स है तो यक्स कीजिए और यहाँ पे वाई कर लीजिए। ठीक है, अब फ्रेंड्स देखिए टेन तीस अंश का मान क्या होता है, एक बटा करड़ी में तीन होता है, यहाँ एच बटा क्या हो जाएगा यक्स प्लस वाई हो जाएगा। अब तिरिया गुणा कर लेते हैं फ्रेंड, इसका यहाँ पे करेंगे गुणा, देखिए कितना होगा यक्स प्लस वाई होगा, नहीं इसका इसमें कि एक में यक्स प्लस वाई, इसका गुणा करेंगे तो क्या होगा एच करड़ी में तीन हो जाएगा। कितना आया फ्रेंड्स, एच करड़ी में तीन हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यहाँ पे यहाँ से क्या कीजिए कि एच का मान देखिए इसमें से क्या करेंगे, इस एच का मान इसमें आप रख लीजिए। ठीक है, देखिए इसका मान तो इतना ज्ञात हुआ आपका, ज्ञात हो गया ना इतना। अब क्या करेंगे फ्रेंड्स कि जो यहाँ पे लिखा है यहाँ पे इसको समीकरण मान सकते हैं आप। चलिए समीकरण मान लेते हैं, ये समीकरण एक है और ये समीकरण दो है, ठीक है। अब यहाँ पे फ्रेंड्स लिखिएगा समीकरण दो में, समीकरण दो में h बराबर y करड़ी में तीन रखने पर, ठीक है। देखिए y बाद में है तो इसको पहले कर लीजिएगा फ्रेंड्स, y कड़ी में तीन कर लीजिएगा। अब चलिए इसके मान को इसमें रखते हैं। देखिए आपका समीकरण क्या है, x plus Y H करड़ी में तीन, ये समीकरण दो वाला है, यहाँ पे रख लीजिए। देखिए x plus Y, h के जगह कितना रखना है, h के जगह पर रखना है फ्रेंड्स y कड़ी में तीन, यानी y कड़ी में तीन गुणे कड़ी में तीन, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है, यहाँ पर हो जाएगा x plus Y, देखिए कड़ी तीन कड़ी तीन का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा तीन ना, तो तीन वाई हो जाएगा। अब y को पक्षांतर कर लीजिए फ्रेंड्स इस साइड, ठीक है। देखिए y को पक्षांतर कीजिए तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे यहाँ पे होगा x बराबर यहाँ पे तीन वाई माइनस वाई इधर आ जाएगा, कितना माइनस वाई इस साइड आ गया। तो देखिए फ्रेंड्स अब क्या होगा आपका यक्स बराबर तीन वाई में से वाई घटाएंगे कितना हो जाएगा टू वाई हो जाएगा, ठीक है। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे हल कर लेते हैं इस जगह पे। देखिए कैसे हल करेंगे, यहाँ से y का मान ज्ञात करेंगे y बराबर कितना हो जाएगा, दो को पक्षांतर करेंगे तो यक्स बटा कितना हो जाएगा दो, तो y बराबर हुआ फ्रेंड्स यक्स बटा के कितना आ गया दो हो गया। अब फ्रेंड्स देखिए ये क्या होता है, ये y देखिए पहले चित्र को दिखाते हैं फ्रेंड्स y है क्या। फ्रेंड्स y देखेंगे तो D से B तक जाने में तय की गई दूरी। और फ्रेंड्स देखिए आपको पूछा क्या है कि नाव को पुल तक पहुंचने में कितना और समय लगेगा। देखिए यहाँ से यहाँ तक आने में आपको कितना लगा है, चार मिनट का समय लगा है। ए से डी तक आने में कितना समय लगा है फ्रेंड्स, चार मिनट का। तो पूछ रहा है डी से बी तक जाने में कितना समय और लगेगा। यहाँ y का मान फ्रेंड्स देखिए आपको ज्ञात हुआ है। अब बस एक स्टेप लिखना है और सवाल आपका हल हो जाएगा। देखिए कैसे इसको लिखेंगे, यहाँ पे देखिए यहाँ पे लिखिएगा चूंकि, यहाँ पे आप चूंकि लिखिएगा यक्स दूरी, यक्स दूरी तय करने में करने में लगा समय, लगा समय कितना है फ्रेंड्स, यक्स दूरी तय करने में कितना समय लगा था बताएं फ्रेंड्स, कितना, चार मिनट। कितना समय लग रहा है, चार मिनट का समय लग रहा है। इसलिए y बराबर यक्स बटा के दो दूरी तय करने में करने में लगा समय बराबर। देखिए आपको क्या करना है कि यक्स दूरी तय करने में समय लग रहा है चार मिनट का, तो वाई दूरी तय करने में कितना लगेगा? तो ये देखिए वाई दूरी तय करने में यक्स बटा के दो लग रहा है, यानी यक्स बटा के दो है कि नहीं है। वाई दूरी तय करने में देखिए वाई का मान कितना है, यक्स बटा के दो के बराबर है। यहाँ यक्स का मान कितना दिया है चार है ना, तो यहाँ चार रख लीजिए और बटा के दो, तो देखिए दो एक दो, दो दूना के चार, कितना आ जाएगा दो मिनट आ जाएगा। कितना आएगा फ्रेंड्स, दो मिनट आएगा। तो देखिए फ्रेंड्स आपका आंसर क्या होगा, आंसर आप कैसे लिखेंगे, देखिए आंसर लिखेंगे आप कि नाव को पुल तक पहुंचने में लगा समय, नाव को पुल तक नाव को पुल तक पहुंचने में लगा समय लगा समय कितना आ रहा है फ्रेंड्स, देखिए यहाँ पर कितना आ रहा है, दो आ रहा है ना, तो यहाँ पर लिख लीजिए दो मिनट, दो मिनट। तो फ्रेंड्स प्रश्न को इस प्रकार से आप बोर्ड के एग्जाम में हल कीजिएगा ना, जैसे बताए हैं इसी प्रकार से आप हल करेंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स आपको जो सवाल बताए थे कितने बार पूछा है, कम से कम कई बार रिपीट हो चुका है ना, इस सवाल को इस प्रकार से लगाना है। चलिए फ्रेंड्स अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका दूसरा नंबर का जो सवाल है क्या है कि भूमि के एक बिंदु P से एक दस मीटर ऊंचे भवन के शिखर का उन्नयन कोण तीस अंश है। भवन के शिखर पर एक ध्वज को लहराया गया है और P से ध्वज के शिखर का उन्नयन कोण पैंतालीस अंश है। ध्वज दंड की लंबाई और बिंदु P से भवन की दूरी ज्ञात कीजिए। देखिए फ्रेंड्स ये दो हज़ार तेईस, दो हज़ार सोलह और दो हज़ार तेरह में प्रश्न रिपीट हो चुका है। फ्रेंड्स जब भी ऐसा सवाल मिले तो पहले आपको चित्र बनाना आना चाहिए। देखिए फ्रेंड्स इसका चित्र पहले आप बनाइए, फिर उसके बाद इसको हल कीजिएगा। एक बिंदु मान लेते हैं, चलिए ठीक है। यह क्या है आपका, ये भूमि का एक बिंदु, थोड़ा सा देखिए यह भूमि का क्या है, एक बिंदु है। यहाँ से कह रहा है कि ऊंचे भवन, दस मीटर ऊंचा भवन, तो भवन है तो आप इस तरह क्या कीजिएगा, एक भवन बना लीजिए। यह क्या है आपका दस मीटर का भवन है, दस मीटर क्या है, एक भवन है। कह रहा है यहाँ से इसके शिखर को देख रहे हैं फ्रेंड्स, तो देखिए यहाँ से इसको देखिए आप तो कितने अंश का कोण बनेगा, तीस अंश। तो इसको आप क्या कीजिए, इससे आप मिला लीजिएगा, ये हो गया आपका तीस अंश, ठीक है। भवन के शिखर पर एक ध्वज को लहराया गया है। भवन देखिए ये भवन का शिखर, इस पे एक ध्वज है ना फ्रेंड्स, तो ध्वज का मतलब इस पर झंडा लहराया गया है, तो मान लीजिए इसके ऊपर एक झंडा इस तरह लगा है, ठीक है। ये आपका क्या है, झंडा है। अब इसको कर रहा है कि यहाँ से इसको जब देख रहा है, यहाँ से इसको देख रहा है तो कितने अंश का कोण बन रहा है फ्रेंड्स, तो पैंतालीस अंश का। ये कोण कितने अंश का बन रहा है आपका, पैंतालीस अंश का कोण बन रहा है, ठीक है।
अब ये बन गया चित्र। अब यहाँ पे कह रहा है ध्वज दंड की लंबाई, यानी ये ध्वज ये है, इसकी लंबाई पूछ रहा है कितना होगा, और यहाँ से कह रहा है पी से यहाँ तक जाने में कितना समय लगेगा। तो देखिए फ्रेंड्स ये पी बिंदु है, ठीक है, ये पी बिंदु के अलावा यहाँ पे आप जो इच्छा करेगा वो मान लीजिएगा। चलिए पी हो गया, यहाँ पे मान लेते हैं ए बी सी मान लेते हैं, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स ये चित्र बन गया आपका। तो देखिए यहाँ से मान लेते हैं कि P से A तक, यानी कि आपका ये बिंदु P है और बिंदु P से भवन के बीच की दूरी क्या मान लेते हैं, यक्स मान लेते हैं। क्या मानते हैं, यक्स मीटर मान लेते हैं। और देखिए फ्रेंड्स यहाँ से इस भवन की ऊंचाई कितना दिया है, दस मीटर दे चुका है। तो फ्रेंड्स यहाँ से इस झंडे की ऊंचाई को हम क्या मान लेते हैं, ऊंचाई है तो ऊंचाई को हम एच मान लिए। क्या मान लिए, यहाँ से लेके यहाँ तक के डिस्टेंस को क्या मान लिए हम, एच मान लिए, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स इस सवाल को लगाना है, जो चित्र में फ्रेंड्स बनाए हैं उसी को आपको अपने शब्दों में लिखना है। चलिए यहाँ लिख लेते हैं, देखिए कैसे लिखते हैं सवाल में। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स लिखिएगा माना, ठीक है, यहाँ पे क्या है माना में लिख लिए। ये देखिए आपका क्या झंडा है ना, यहाँ पे लिखिए झंडे की ऊंचाई, क्या लिखेंगे, झंडे की ऊंचाई, ऊंचाई बराबर एच मीटर मान लीजिए, मान लिए। फिर देखिए P से A तक, बिंदु P से बिंदु P से भवन भवन के बीच की दूरी क्या है, यक्स है, यक्स माने तो यक्स मीटर लिख लीजिए, हो गया। अब देखिए फ्रेंड्स इसके बाद क्या करना है आपको, दो चीज़ पूछा है तो बस दो ही चीज़ लिखिए। अब फ्रेंड्स चित्र बनाए ना, इस चित्र से एग्जामर समझ जाएगा कि आपको क्या ज्ञात करना है। अब फ्रेंड्स देखिए इस सवाल को कैसे हल करना है, तो इसमें भी ध्यान से देखेंगे तो दो त्रिभुज बनेंगे, एक बन रहा है पी ए बी, एक त्रिभुज ये बन रहा है, दूसरा त्रिभुज क्या है पी ए सी, दो त्रिभुज बन रहा है। तो पहले आप ऐसा कीजिए कि इस त्रिभुज में चलिए, यहाँ पे नाम लिखिएगा त्रिभुज पी ए बी। देखिए पी ए बी में त्रिभुज का नाम फ्रेंड्स जरूर लिखिएगा, जिससे आपको एग्जामिनर समझ जाएगा किस त्रिभुज में आप हल कर रहे हैं। अब देखिए फ्रेंड्स यहाँ से देखेंगे तो ये आपका लंब है और ये आधार है, तो कौन सा फार्मूला लगेगा, टेन वाला ही फार्मूला लगेगा। तो टेन थीटा बराबर क्या होता है, लंब बटा के आधार। यहाँ से देखिए फ्रेंड्स लंब क्या है, लंब आपका यही है ना, इस त्रिभुज में चलना है तो इसके लिए लंब क्या है, ए बी है, यहाँ पे ए बी रखिए। आधार कितना है, पी ए है, तो पी ए रख लीजिए, ठीक है। अब फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे सिर्फ आपको क्या करना है, मान रखना है टेन।
देखिए थीटा का मान कितना है इस त्रिभुज के लिए, पी ए बी के लिए थीटा का मान कितना है तीस है ना, तो यहाँ पे तीस रखना पड़ेगा आपको। ए बी का मान कितना है, देखिए ए बी का मान दस है तो दस रख लीजिए। पी ए का मान कितना है यक्स है तो यक्स रख लीजिए, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स टेन तीस अंश का मान अभी बताए कितना होता है, एक बटा के करड़ी में तीन होता है, दस बटा के यक्स हो गया। अब तीन गुणा कर लीजिए, देखिए यक्स का एक में गुणा करेंगे यक्स हो जाएगा, दस का करड़ी तीन में करेंगे तो दस करड़ी में तीन हो जाएगा। ये यक्स का मान आपको ज्ञात हो गया, आवश्यकता के अनुसार यक्स का मान आप रख सकते हैं, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, यक्स का मान ज्ञात हो गया। अब अगला स्टेप में क्या करना है फ्रेंड्स कि आप आपको पी ए सी में चलना है, यानी त्रिभुज का नाम लिखिए त्रिभुज पी ए सी में, ठीक है। अब जब पी ए सी में चले हैं तो इसमें भी देख लीजिए फ्रेंड्स, ये आपका आधार पता है और इस त्रिभुज के लिए पूरा ये लंब पता है। यहाँ भी फार्मूला लगेगा टेन थीटा बराबर लंब अपान आधार। क्या लगता है, लंब अपान आधार। लंब देखेंगे तो क्या आपका ए सी है ना पूरा, यहाँ लंब ए सी लिखिए, आधार क्या है पी ए है तो पी ए रख लीजिए, ठीक है। यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स टेन थीटा, अब ए सी को तो ए सी रहने दीजिए, पी ए को क्या लिख सकते हैं, पी ए सी है फ्रेंड्स ना, देखिए ए सी है, इसे आप क्या लिख सकते हैं, ए सी बटा के पी ए है तो पी ए लिखिए। अब देखिए फ्रेंड्स क्या है, ए सी को आप क्या लिख सकते हैं, ए बी प्लस, देखिए A B plus B C, क्या लिख सकते हैं, A B plus B C बटा के ये पी ए है तो पी ए रहने दीजिए। अब यहाँ पे मार रख लीजिए फ्रेंड्स, चलिए मार रखते हैं सब। देखिए टेन, यहाँ पे इस त्रिभुज के लिए, बड़े वाले त्रिभुज के लिए कितने अंश का कोण है पैंतालीस, तो यहाँ पैंतालीस रखिएगा बराबर ए बी का मान कितना है दस है तो दस कर लीजिए, बी सी का मान एच है तो एच कर लीजिए, अपान पी ए का मान यक्स है तो यक्स कर लीजिए, ठीक है। बस मान रखने के बाद अब देखिए आपको हल कैसे करना है। टेन पैंतालीस अंश का मान होता है फ्रेंड्स एक, आपको भी पता होगा, दस प्लस एच बटा के यक्स, ठीक है। यक्स का एक में गुणा करेंगे यक्स हो जाएगा, यानी दस प्लस एच हो जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स आपको क्या करना है, अब यहाँ पे आपको जो करना है, यहाँ से यक्स का मान इसमें रख लीजिएगा। अब यहाँ पे आप दो समीकरण उसी तरह मान लीजिए जैसे आपको पहले सवाल में बताए हैं। देखिए इस तरह घेर लीजिएगा इसे, ये समीकरण नंबर एक मान लीजिएगा, ये समीकरण नंबर दो मान लीजिएगा। लिखिएगा समीकरण दो में यक्स बराबर दस करड़ी में तीन रखने पर, ठीक है, दस कड़ी में तीन रख लीजिए, ठीक है। अब देखिए जब फ्रेंड्स दस कड़ी में तीन रखना है तो कैसे लिखेंगे, देखिए आपका जो समीकरण है यक्स बराबर है दस प्लस एच बराबर, ये समीकरण कौन सा है, दूसरा वाला है और इसी में मान रखना है, तो चलिए रख लेते हैं। यहाँ पे यक्स की जगह कितना रखना है, देखिए यक्स की जगह पे दस कड़ी में तीन रखना है और यहाँ से दस प्लस एच है, ठीक है। यहाँ से आपको एच का मान ज्ञात करना है, इसलिए कि आप सवाल में एच को माने हैं, ठीक है। यहाँ से कीजिए दस कड़ी में तीन, दस को पक्षांतर कीजिए तो माइनस दस हो जाएगा, यहाँ से एच होगा। अब घटा लीजिए फ्रेंड्स, तो देखिए फ्रेंड्स ये करड़ी होने के कारण घटेगा नहीं, आपको क्या कर सकते हैं, इसमें बहुत कर सकते हैं, दस कॉमन ले सकते हैं। दस कॉमन लीजिए तो यहाँ कितना बचेगा, करड़ी में तीन माइनस एक, और ये हो जाएगा आपका एच बराबर, ठीक है। तो एच बराबर इतना आ गया। तब देखिए फ्रेंड्स आप क्या क्या माने हैं उसको लिख दे, बताते हैं आपको ना। देखिए पर देख लीजिए आपका आंसर आ चुका है, इसलिए कि आपको यक्स का मान ज्ञात करना है और एच का मान जो कि यहाँ पे आ चुका है, बस आपको आंसर कैसे लिखना है वो बता रहे हैं। देखिए जब सवाल में फ्रेंड्स देखेंगे आप, देखिए यहाँ आप क्या माने हैं, झंडे की ऊंचाई एच माने हैं और बिंदु पी से भवन के बीच की दूरी क्या माने हैं, यक्स माने हैं, ठीक है। तो यक्स और एच का मान आ गया। आप देखिए इसी को आंसर में कैसे आप लिखेंगे, यहाँ पे ध्यान से बस देखते रहिए। ये आ गया, नीचे आंसर लिखिएगा, यहाँ पे आंसर देखिए झंडे की ऊंचाई, आप ब्लैक पेन से ही आंसर लिखिएगा फ्रेंड, झंडे की ऊंचाई एच बराबर कितना आएगा, दस कोष्ठ में करड़ी में तीन माइनस एक मीटर होगा, ये आंसर हो जाएगा। दूसरा आंसर क्या है कि बिंदु पी से बिंदु पी से भवन के बीच की दूरी बराबर यक्स माने थे और यक्स बराबर आया कितना फ्रेंड्स, दस कड़ी में तीन है, ये हो जाएगा दस कड़ी में तीन मीटर, दस कड़ी में तीन मीटर। फ्रेंड्स यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है।